Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet tiwari है। मेरे चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ फाइव डिफरेंट डिफरेंट बिल्कुल न्यू hairstyle हैं जो कि आप सेल्फ कर सकते हो। तो सेल बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि मैम आप सेल्फ भी बताया करो, तो आज की वीडियो सेल्फ एक रबर बैंड से फाइव सेल्फ डिफरेंट और न्यू बन hairstyle है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। और ये आईब्रो कैसे फील करते हैं, आईब्रो फील करने का सही तरीका क्या है, उसको वो मैंने अपने सेकंड चैनल पे अपलोड किया हुआ है, तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लीजिएगा। कल मैंने अपलोड किया था कि डार्क सर्कल को कैसे हाइड करें, तो प्लीज़ जाके चेकआउट चेकआउट कर लीजिएगा। अगर आपको मेकअप की वीडियो उस चैनल पे देखनी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मैं उस पर मेकअप से मेकअप ट्यूटोरियल वीडियोज अपलोड कर दूँ। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वन रबर बैंड से फाइव डिफरेंट टाइप्स के bun hairstyle, self bun hairstyle. तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। Insta I D Preet tiwari twenty four है और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स hairstyle स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक पोनी टेल बनानी है। मैं यहाँ पे फ्रंट hairstyle नहीं बता रही हूँ, सिर्फ बैक hairstyle बता रही हूँ, वो भी सिर्फ एक रबर बैंड की मदद से। आप पार्टी वगैरह में भी ये सारे hairstyle ट्राई कर सकते हो। तो अच्छे से मैंने कॉम कर लिया है बालों को और एक रबर बैंड लूँगी, अच्छे से टाइटली एकदम इसको बना लेना है। पोनी टेल के हेयर को टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और सिंपली कुछ भी ट्विस्ट वगैरह नहीं करना है। सिंपली आपको इस तरीके से रबर बैंड के चारों तरफ लपेटना है और you pin से एक सिक्योर कर देना है। ओके, अब जो बचे हुए हेयर हैं इनमें इसको सिंपल सी चोटी जो हम लोग थ्री पार्ट्स में बनाते हैं वो वाली चोटी आपको यहाँ पे बना लेनी है। ओके, वीडियो को फास्ट नहीं कर रही, बिल्कुल आराम आराम से बना रही हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे और समझ में आए। तो ये सारे hairstyle आप पार्टी में भी ट्राई कर सकते हो। इसमें थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए आप फ्लावर्स वाले यूपिन्स, गजरा वगैरह ऐड कर सकते हो। तो सिंपली एक रबर बैंड की मदद से आप फाइव सेल्फ बन इस तरीके से बना सकते हो। चोटी को इस तरीके से पूरा बना लेना है। उसके बाद से मैं हल्का हल्का सा इसको साइड से खींचूँगी जिससे कि हमारी चोटी का थोड़ा वॉल्यूम अच्छा हो जाए। आप चाहो तो एंड पार्ट पे एक और रबर बैंड लगा सकते हो, बट मुझे यहाँ पे सिर्फ एक रबर बैंड की मदद से बताना है, तो इसीलिए मैं रबर बैंड यूज नहीं कर रही हूँ। तो इस तरीके से खींच दिया है जिससे कि ऊपर से लेके नीचे तक हमारे बालों का जो वॉल्यूम है वो एक एक तरीके सेम दिख रहा है। अब सिंपली इस तरीके से लेके जाएंगे चोटी को रबर बैंड के चारों तरफ और इस तरीके से you pin लेंगे। You pin लगाने का सही तरीका क्या होता है, इस तरीके से लेना है और इसको स्कैल्प के अंदर इंसर्ट कर देना है।
जहाँ से भी आपको अनमैनेज लगे वहाँ पे आप you pin से सिक्योर कर लीजिएगा। और ये हमारा फर्स्ट बन hairstyle बन के रेडी है, वो भी सिर्फ एक रबर बैंड की मदद से। इसको थोड़ा सा इस तरीके से खींच लोगे तो इसका लुक थोड़ा और बड़ा आएगा और आपका जो hairstyle है वो अच्छा दिखेगा। तो ये हमारा फर्स्ट hairstyle हो गया, वो भी सिर्फ एक रबर बैंड की मदद से। तो चलते हैं सेकेंड hairstyle की तरफ। तो सेकेंड hairstyle में भी हमने इस तरीके से पोनी बना रखी है। हल्का हल्का सा ट्विस्ट करेंगे और ट्विस्ट करते के साथ साथ में ही इसको थोड़ा थोड़ा खींचते जाएंगे, क्योंकि जिस जिससे कि ये हमारा जो बन है उसका लुक थोड़ा अच्छा आए, हैवी आए, बड़ा आए, वॉल्यूम दिखे हमारे बन में। पतले हल्के बाल हैं तो भी आप ये वाला बन ट्राई कर सकते हो। इस तरीके से खींच देना है। ओके, देखिए कितना अच्छे से हमारा खींचा है तो बहुत अच्छे से लुक आ रहा है बन का। अब सिंपली पोनी टेल के चारों तरफ लपेट देंगे और you pin से सिक्योर कर देंगे। दो तीन you pins लगा लीजिएगा। तो ये वाला hairstyle भी काफ़ी अच्छा है, सिर्फ एक रबर बैंड की मदद से आप फ्रंट में कोई hairstyle बनाए हो या फिर लेयर्स वगैरह निकाल के पफ बना के बना सकते हो। काफ़ी इजी है, काफ़ी सिंपल तरीके से आप अच्छा सा यू ये बन बना बना सकते हो। तो ये हमारा सेकंड hairstyle भी कंप्लीट हो गया ओनली वन रबर बैंड की मदद से, और काफ़ी इजी है और काफ़ी स्टाइलिश भी दिखता है। तो आप ये भी ट्राई कर सकते हो, एवरीडे hairstyle में भी ट्राई कर सकते हो और इसको आप थोड़ा सा डेकोरेट करके पार्टी में भी ट्राई कर सकते हो। तो चलते हैं थर्ड hairstyle की तरफ। थर्ड hairstyle में आपको सिंपली थोड़ा थोड़ा हेयर को ऐसे खींच लेना है ताकि फ्रंट से आपके बालों में थोड़ा वॉल्यूम दिखे। इसके बाद से आपको हेयर रबर बैंड को थोड़ा सा लूज करना है, then नीचे से ऊपर की तरफ खींचना है इस तरीके से, फिंगर इंसर्ट हो जाए इतना होल करना है। और इस रबर बैंड को सिंपली ऊपर की तरफ इस तरीके से निकाल के और सारे हेयर को खींच लेना है, then tight कर देना है जिससे कि ऊपर से हमारा रबर बैंड जो है वो दिखे नहीं। आप चाहो तो ऐसे भी छोड़ सकते हो, बट मुझे यहाँ पे बंद बताना है। तो अब आपको क्या करना है, सिंपली इसको इस तरीके से पकड़ना है बालों को और एंड पार्ट पे इस तरीके से अंदर की तरफ इंसर्ट करते हुए you pin की मदद से इसको सिक्योर कर देना है। दो you pins लगा लीजिएगा, एक इस साइड से पकड़ के और दूसरा इस साइड से पकड़ के। दो तीन you pins मैं यहाँ पे ऐड कर ले रही हूँ क्योंकि मैंने एंड पार्ट पे रबड़ बैंड नहीं लगाया। रबड़ बैंड लगाओगे तो आपका ये hairstyle और लॉन्ग लास्टिंग होगा। तो इसका लुक कुछ इस तरीके का आया है। तो ये हमारा third bun hair style complete हो गया, हुई सेल्फ है, ओनली वन रबर बैंड की मदद से।
तो चलते हैं चौथे hairstyle की तरफ। चौथे hairstyle में जो हमारी पोनी है उसको हम थोड़ा सा ऊंचा बनाएंगे। ओके, और इसको रबर बैंड से अच्छे से टाइटली रबर बैंड को लगा देंगे। ओके, रबर बैंड को लगाने के बाद से हल्का हल्का सा फ्रंट से हेयर को खींचेंगे जिससे कि थोड़ा अच्छा लगे हमारा लुक जो है वो। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली ट्विस्ट करना है, टाइटली एकदम ट्विस्ट करना है। एवरीडे hairstyle में काफ़ी अच्छा रहेगा ये वाला hairstyle. इस तरीके से ट्विस्ट करके रबर बैंड को नीचे की तरफ से इस तरीके से पकड़ेंगे और जो एंड का पार्ट है, एंड वाला पार्ट, इसके अंदर इस तरीके से पकड़ के ऊपर की तरफ खींच देंगे जिससे कि हमारा hairstyle है जो वो खुले नहीं। अब इसको हल्का हल्का आप लूज कर लीजिए। बहुत इजी है और बहुत काफ़ी अच्छा रहता है, एवरीडे hairstyle के लिए बेस्ट है। ओनली वन रबर बैंड से आप ये स्टाइलिश सा बन बना के रेडी कर सकते हो, वो भी सिर्फ एक रबर बैंड की मदद से। एवरीडे hairstyle में हम लोग ऐसे ही hairstyle ढूंढते हैं जिससे कि हमको ज़्यादा चीज़ों को यूज ना करना पड़े, hairstyle टूल्स को ज़्यादा यूज़ ना करना पड़े और जो हमारा hairstyle है वो भी काफ़ी अच्छा, बड़ा और स्टाइलिश दिखे। तो ये hairstyle भी आप ट्राई कर सकते हो। ये हमारा चौथा hairstyle है ओनली वन रबर बैंड की मदद से। थोड़ा सा हाई है तो आपको काफ़ी कंफर्टेबल भी रहेगा। वाह। तो चलते हैं पांचवें और आखिरी hairstyle की तरफ, ओनली वन रबर बैंड की मदद से। पांचवें hairstyle में आपको सिंपली अपने बालों को ईयर टू ईयर पार्टिंग कर लेना है और फ्रंट के हेयर को ऐसे ही छोड़ देना है। ये वाला hairstyle मैंने डमी पे भी एक बार बताया था, बट मुझे मैसेज कमेंट आ रहे थे कि मैम खुद के बालों पे बताइए, खुद के बालों पे बता बनाना बहुत मुश्किल होता है। तो इस तरीके से ईयर टू ईयर पार्टिंग कर लिया है। सिंपल है, पार्टी वियर hairstyle है, बहुत अच्छे से आप ट्राई कर सकते हो खुद के बालों पे भी। तो इस तरीके से मैंने ईयर टू ईयर पार्टिंग किया है। पीछे के सारे बालों को अच्छे से एक पोनीटेल बना लेंगे। अच्छे से पोनीटेल बनाने के बाद से इसको रबर बैंड से सिक्योर करेंगे। टाइटली एकदम रबर बैंड को लगा देंगे। अब आपको क्या करना है, जो बैक का आपका हेयर है थोड़ा सा इस तरीके से खींचेंगे, रबड़ एक रबर बैंड को उठाएंगे, then hair सारे पोनीटेल के हेयर को नीचे की तरफ खींच लेंगे। ओके, नीचे की तरफ खींचने के बाद से अगेन ऊपर वाले हेयर को उसी रबर बैंड के अंदर से इस तरीके से फिंगर को इंसर्ट करेंगे और ऊपर वाले हेयर को इस तरीके से उल्टी तरफ से पकड़ेंगे और अंदर की तरफ इस तरीके से इंसर्ट करके खींच लेंगे। अब आपको सारे हेयर को फैलाते हुए इसको एक बन का लुक दे देना है और you pin से सिक्योर कर देना है। सेल्फ कर रहे हो तो थोड़ा सा मतलब ऊपर नीचे हो सकता है, बट कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे से ये मैनेज हो जाता है और आप इसको लॉन्ग लास्टिंग पार्टी के लिए यूज कर सकते हो आपका बन। ओके, तो ये हमने अच्छे से you pins लगा लिए हैं पूरे बन में। अब जो साइड के हेयर हैं इस तरीके से हेयर को लेना है, ऊपर की तरफ कॉम करेंगे और सिंपली इसको टू पार्ट्स में डिवाइड करके ट्विस्ट कर लेंगे। अच्छे से कॉम करके एक बार और मैं इसको ट्राई कर लेती हूँ, थोड़ा सा अच्छे से लुक नहीं आ रहा था तो इसके लिए टाइटली रखिएगा, लूज रखोगे तो दिक्कत होगा। टाइटली पूरे हेयर को ट्विस्ट करेंगे, एंड तक पूरा ट्विस्ट कर देना है। ट्विस्ट करके बैक साइड से लेके जाएंगे और बन के चारों तरफ से लपेट देंगे और you pin से इसको सिक्योर कर देंगे। ओके, सेम इसी तरीके से आपको दूसरी साइड से भी करना है। आपका जो ये हेयर दिख रहा है इसको आप सेटिंग स्प्रे से सेट कर लीजिएगा। पहले इस साइड का भी बना बना लेते हैं, फिर आपको सेटिंग स्प्रे से बताती हूँ। अब इस साइड से मैं इधर इस साइड के हेयर को इस साइड लेके आएंगे दूसरी साइड में और फिर से इसको भी अगेन ट्विस्ट करेंगे आपस में। काफ़ी अच्छा दिखता है पार्टी वियर में भी आप इस hairstyle को इजी है और ज़्यादा hairstyle चीज़ों मतलब hairstyle टूल्स की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। बस दो चार you pins रख लीजिए और एक रबर बैंड, और आप ये वाला hairstyle बना सकते हो अपने पार्टी लुक को कंप्लीट करने के लिए। अब नीचे की तरफ ले जाके you pin से इसको भी सिक्योर कर देंगे।
Okay, तो आप देख सकते हो बैक से कितना अच्छा दिख रहा है ये वाला हमारा बन। एंड फ्रंट से जो आपके बेबी हेयर्स आपके hairstyle को ख़राब करते हैं उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली लेना है setting spray, hair setting spray, और इसको किसी कॉम पे या फिर डायरेक्ट भी आप अप्लाई कर सकते हो अपने बालों पे। तो मैं इसको, मेरे पास दो हेयर सेटिंग स्प्रे है, मैं मेरे बालों को इतनी ज़्यादा हार्ड सेटिंग स्प्रे की ज़रूरत नहीं है, तो मैं ये वाला यूज़ कर रही हूँ। जिसको हार्ड की ज़रूरत हो वो ये यूज़ कर सकता है। एनजीओ का मैंने दो दो हेयर सेटिंग स्प्रे मंगाया था। अब इसको मैं कॉम पे लूँगी इस तरीके से, और जहाँ भी मेरे बेबी हेयर्स मेरे hairstyle को ख़राब कर रहे हैं वहाँ पे आप इस तरीके से सिंपली कॉम कर दो जिस पे आपने सेटिंग स्प्रे लगाया हुआ है, तो आपका hairstyle लॉन्ग टाइम तक वैसे का वैसे टिका रहेगा और एक क्लीन लुक मिल जाता है आपके बालों को। तो कैसे लगे आज के सारे hairstyle, I hope कि पसंद आए हों। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी इस तरीके की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.